राहुल गांधी को खून से चिट्ठी लिखी है। इसमें उन्होंने पायलट को मुख्यमंत्री बनाने की अपील की है। खून से चिट्ठी लिखने वाले पवन गुर्जर ने लिखा है कि राहुल गांधी से हम विनम्र अपील कर रहे हैं कि युवा दिलों के हृदय सम्राट, किसानों के हितैषी और गरीबों के मसीहा सचिन पायलट को राजस्थान का मुख्यमंत्री बनाया जाए। पायलट को छत्तीस कौम के लोग चाहते हैं। पायलट ने 21 सीट से कांग्रेस को सेंचुरी तक पहुँचाया है, उसमें महत्वपूर्ण भूमिका सचिन पायलट की है। राजस्थान का युवा, गरीब, मजदूर, किसान और सभी वर्ग की यही सोच है कि सचिन पायलट को मुख्यमंत्री बनाया जाए।
लिखा गया है कि श्रीमान राहुल गांधी जी से हम विनम्र अपील कर रहे हैं कि सचिन पायलट जो किसानों के हितैषी, गरीबों के मसीहा, युवा दलों के हृदय सम्राट हैं, उनको राजस्थान की सारी जनता, सर्व समाज, छत्तीस कौम के लोग चाहते हैं, उनको राजस्थान का मुख्यमंत्री बनाया जाना चाहिए। निश्चित तौर से उन्होंने जो पाँच वर्ष में 21 सीट से ले जा करके कांग्रेस को सेंचुरी तक पहुँचाया है, उसमें महत्वपूर्ण भूमिका श्रीमान सचिन पायलट साहब की है। इसलिए मैं राहुल गांधी जी से निवेदन करता हूँ, अधिक से अधिक हमारे सभी युवाओं की यही सोच है, सभी युवा, किसान, मजदूर, सभी वर्ग की सोच यह है कि श्रीमान सचिन पायलट जी को मुख्यमंत्री बनाया जाए। राहुल गांधी जी से विनम्र अपील है। बहुत बहुत धन्यवाद।
विधानसभा चुनाव के बाद राजस्थान में कांग्रेस पार्टी में मुख्यमंत्री के नाम को लेकर चल रही रस्साकसी को लेकर आज धौलपुर जिले के गौरव पथ पर गुर्जर समाज के लोगों ने सड़क मार्ग पर जाम लगाकर जमकर प्रदर्शन किया, जिससे शहर का आवागमन प्रभावित हुआ। इस दौरान उपद्रवियों ने गौरव पथ रोड पर बन रहे चौराहे के सर्किल में तोड़फोड़ की और चौराहे पर रखी पुलिस की बैरिकेडिंग को सड़क पर फेंक दिया। उपद्रवियों ने बाबू महाराज और सचिन पायलट की जय जयकार के नारे भी लगाए। हंगामे की सूचना पाकर भारी तादाद में पुलिस बल मौके पर पहुँच गया, जहाँ उपद्रवी पुलिस को देख मौके से फरार हो गए। फिलहाल शहर के भर मुख्य चौराहे पर पुलिस जाब्ता के साथ एसटीएफ को तैनात कर दिया है।
जी सर नगर परिषद पर कुछ अभी सचिन पायलट के समर्थकों ने कुछ तोड़फोड़ की।
तोड़फोड़ जैसा तो कुछ नहीं कह सकते, लेकिन रास्ता ज़रूर थोड़ी देर के लिए उन्होंने रोकने की कोशिश की, प्रयास किया था, लेकिन उसको तुरंत ही हटा दिया गया पुलिस के द्वारा। और ये सारा जो चल रहा है, ये अभी घटनाक्रम, ये कांग्रेस पार्टी की तरफ से अभी जो नेशनल लेवल पर ये डिसीजन होना है कि भाई मुख्यमंत्री कौन बनेगा, किस चेहरे को प्रोजेक्ट किया जाएगा मुख्यमंत्री के तौर पर, उसको लेकर थोड़ा सा लोगों में बेचैनी महसूस कर रहे हैं लोग आपस में। और इसी को ध्यान में रखते हुए कि कहीं किसी तरह की कोई अप्रिय घटना घटित नहीं हो, उससे पहले हम लोगों ने एस टी एफ को भी तैनात कर दिया है मैंने एसटीएफ को और सभी बिंदु पॉइंटों पर और पूरी पुलिस भी मोबाइल है, सभी एसएचओ को पाबंद कर दिया कि भाई आप गश्त करें ज़्यादा से ज़्यादा और शांति एवं कानून व्यवस्था बनी रहे।
धौलपुर जिले में कल हुई बारिश से आज गुरुवार की सुबह फिर से मौसम बदल गया। कोहरा और सर्दी ने जिले में दस्तक दे दी है। घनघोर कोहरा और सर्दी ने आमजन का जनजीवन खासा प्रभावित कर दिया है। घने कोहरे के कारण हाईवे पर सन्नाटा पसरा हुआ था। वाहन काफी धीमी रफ्तार से सड़क पर चल रहे थे। आज से बच्चों की अर्धवार्षिक परीक्षाएँ भी शुरू हो चुकी हैं। बच्चों को स्कूल जाने में खासी परेशानी हो रही थी। बुधवार को जिले में मावठ हुई थी, जिससे सर्दी का असर बहुत बढ़ गया था। रबी की फसलों में गेहूँ के लिए कोहरा और सर्दी काफी लाभकारी मानी जा रही है, लेकिन आलू और सरसों की फसल इससे प्रभावित हो सकती है। सुबह बाहर लोग अलावों का सहारा ले रहे थे। वाहनों की रफ्तार काफी धीमी हो गई थी। वाहन चालक सड़कों पर हेडलाइट जलाकर रेंगते हुए नजर आ रहे थे। जिले के तापमान में काफी गिरावट आने की संभावना दिखाई दे रही है।
आज सर्दी बहुत है और एक दिन में ही कल बारिश हुई थी तो उससे क्या मौसम चेंज हो गया, कोहरा भी बढ़ गया है, लोग वहाँ घर से निकलने में बड़ी दिक्कतें हो रही हैं। मैं भी अभी धौलपुर से आया हूँ तो मैं अपनी बाइक खड़ी करके और रोडवेज से बैठ के आया हूँ। बच्चों को स्कूल जाने में बड़ी तकलीफ हो गई है। आज से सर्दी ने बहुत ज़्यादा चेंज ले लिया है और सर्दी भी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है।
हमें कोहरा पड़ रहा है हमें स्कूल में जाने में देरी हो रही है। पेपर आ गए और ठंड सता रही है।
और ठंड सता है।
कोहरा बहुत पड़ रहा है हमें स्कूल जाने में बहुत परेशानी हो रही है और ज़्यादा सर्दी पड़ रही है।
आज सड़क पर कोहरा छाया हुआ है, सर्दी ज़्यादा है बच्चों के लिए और रोड पर मतलब आदमी कम निकल रहे हैं और बच्चों को स्कूल जाने में परेशानी है ठंड की वजह से, पशुओं के लिए भी परेशानी है और सर्दी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है।
जिला निर्वाचन अधिकारी धौलपुर नन्नूमल पहाड़िया ने बताया है कि कांग्रेस पार्टी द्वारा मुख्यमंत्री के नाम की घोषणा से पूर्व कुछ समाज विशेष के व्यक्तियों एवं कुछ असामाजिक तत्वों द्वारा शहर एवं ग्रामीण क्षेत्रों में तोड़फोड़ किए जाने एवं दंगा फसाद किए जाने की संभावना है। अतः पुलिस प्रशासन जिले में कानून एवं व्यवस्था बनाए रखने के लिए अपने अधीनस्थ अधिकारियों को निर्देश प्रदान करे, जिससे जिले में कानून व्यवस्था बनी रहे। राजस्थान राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण जयपुर के निर्देशानुसार आज एस.एन.कॉलेज धौलपुर में न्यायिक मजिस्ट्रेट अंकिता सिंघल एवं न्यायिक मजिस्ट्रेट प्रीति सिंह द्वारा विधिक जागरूकता शिविर का आयोजन किया गया। उन्होंने बताया कि बाल विवाह कानूनन अपराध है और सामाजिक बुराई है। विवाह हेतु सही उम्र लड़की की कम से कम 18 वर्ष की व लड़का की उम्र कम से कम 21 वर्ष होना चाहिए। बाल विवाह सामाजिक बुराई है एवं कानूनन एक दंडनीय अपराध है। यदि कहीं बाल विवाह होने जा रहा है तो।
भी व्यक्ति पुलिस या न्यायालय मजिस्ट्रेट के समक्ष रिपोर्ट या परिवाद दायर कर सकता है। पुलिस एवं प्रशासन को सूचना दे सकता है। पुलिस आरोपियों को तत्काल गिरफ्तार करेगी। न्यायालय बाल विवाह रोकने के लिए अविलंब स्टे जारी कर सकता है। बाल विवाह के विभिन्न दुष्परिणाम के बारे में बताया। इसके अलावा पॉलीथीन के प्रयोग से जीव जंतु एवं पर्यावरण को होने वाले दुष्परिणाम, महिला उत्पीड़न, प्ली बार्गेनिंग, लोक अदालत के लाभ 12 जनवरी 2019 को होने वाली राष्ट्रीय लोक अदालत के बारे में विस्तार से जानकारी दी। भारतीय राष्ट्रीय छात्र संगठन एनएसयूआई ने 2001 में संसद पर हुए हमले में मारे गए लोगों को आज सब्जी मंडी स्थित शहीद स्मारक पर मोमबत्ती जलाकर श्रद्धांजलि दी और उनकी वीरता को सलाम किया। एनएसयूआई जिला अध्यक्ष पंकज तिवारी ने कहा कि शहीदों की बहादुरी लोगों को प्रेरणा देती है। हमले की सत्रहवीं बरसी पर हम सुरक्षा कर्मियों के साहस को याद करते हैं और देश के लिए बलिदान देने के लिए हमेशा तैयार रहने की शपथ लेते हैं। शहीदों को याद करते हुए एनएसयूआई मीडिया प्रभारी श्याम परिहार और राजकीय पीजी कॉलेज के इकाई अध्यक्ष रामकिशोर शर्मा, उपाध्यक्ष विशाल राजपूत ने कहा कि हम उन लोगों की बहादुरी को सलाम करते हैं जिन्होंने 2001 में इसी दिन हमारे संसद पर हुए नृशंस हमले के दौरान शहीद हो गए। उनकी हिम्मत और वीरता हर भारतीय को प्रेरित करती है। एनएसयूआई वाणिज्य विभाग के अध्यक्ष अंकित सचिव आशीष परमार, शिवम और सूरज सिकरवार ने कहा कि सुरक्षा बलों से जुड़े लोगों में अदम्य साहस का परिचय दिया था। उनकी शहादत पर देश को गर्व है। उस समय जो लोग संसद भवन के परिसर में मौजूद थे, उस मंजर को आज भी भूल नहीं पाते। तेरह दिसंबर 2001 को पाँच बंदूकधारियों ने संसद परिसर पर हमला कर वहाँ अंधाधुंध गोलियाँ बरसाई थीं। उस हमले में दिल्ली पुलिस के पाँच कर्मियों, केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल की एक महिला अधिकारी, संसद भवन के दो वॉच और वार्ड कर्मचारी, एक माली और एक कैमरामैन की मौत हो गई थी। इस मौके पर विशाल राजपूत, अंकित, जयवीर, आशीष, शिवम, सूरज सिकरवार, प्रवेंद्र आदि उपस्थित थे। धौलपुर जिले के बाड़ी कस्बे के रूपसपुर में अटल सेवा केंद्र जमालपुर पर विधिक जागरूकता शिविर का आयोजन किया गया। आयोजन जिला विधिक सेवा प्राधिकरण के अध्यक्ष सचिव के निर्देशन में गाँव रूपसपुर के अटल सेवा केंद्र जमालपुर पर विधिक जागरूकता टीम प्रभारी संतोष मिश्रा, एडवोकेट पैनल अधिवक्ता प्रताप सिंह गुर्जर, पीएलबी इंद्रेश शर्मा, श्रीमती मधु शर्मा द्वारा विधिक जागरूकता शिविर का आयोजन किया गया। शिविर में संतोष मिश्रा एडवोकेट ने बाल विवाह पर कानूनन दुष्परिणाम की जानकारी दी एवं लैंगिक अपराध बाल श्रम कानून की जानकारी प्रदान की। शिविर में काफी संख्या में लोग उपस्थित रहे।